Hello friends, mid six century BC के वर्ल्ड मैप पर आप तीन एरियाज़ को देख सकते हैं। पहला है परसीज, दूसरा बेबीलोन और तीसरा मीडिया। इनमें से जो ये एरिया है परसीज, इस एरिया में रूल करते थे साइरस फर्स्ट, जिन्हें साइरस द ग्रेट भी कहा जाता है और इन्हें आर्किमिडीड एम्पायर का ग्रेटेस्ट रूलर माना जाता है। इन्होंने 558 बीसी से 530 बीसी तक रूल किया। अपने रूल के दौरान इन्होंने पूरे मीडिया को कॉन्कर किया और साथ ही साथ बेबीलोन को भी कॉन्कर किया। इस कॉन्क्वेस्ट के बाद अब आर्किमिडीड एम्पायर की बाउंड्री इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन तक आ पहुंची थी। नॉर्थ वेस्ट रीजन को कॉन्कर करने के लिए साइरस द ग्रेट के पास अब कई सारे रीज़न थे। पहला रीज़न ये था कि ये रीजन पॉलिटिकली फ्रेगमेंटेड था, यानी यहाँ पर कोई भी बड़ी पावर नहीं थी Magadha की तरह। ये रीजन कई सारे स्मॉल प्रिंसिपैलिटीज़ में बटा हुआ था, जैसे कि गांधार, काम्बोज, मद्र, और ये सब आपस में लड़ते रहते थे। इसका मतलब अगर साइरस इस एरिया में अटैक करता है तो उसे किसी भी बड़ी ताकत का सामना नहीं करना पड़ेगा। और ये रीजन बेशक छोटा था, बट फिर भी ये बहुत ही वेल्दी रीजन था। तो साइरस अगर इस रीजन को जीत लेता है तो जीत का इनाम बड़ा होगा। इसके अलावा इंडिया के इस नॉर्थ वेस्ट रीजन में एंटर करना भी बहुत ही ईजी था थ्रू हिंदू कुश पासेस। तो ऐसे में आर्किमिडीड रूलर साइरस वन के लिए ये एक नेचुरल चॉइस थी कि वो इस एरिया में एंटर करके इस एरिया की पॉलिटिकल डिसयूनिटी का फ़ायदा उठाए, और यही रीज़न बना जिसकी वजह से साइरस वन ने इंडिया के नॉर्थ वेस्ट रीजन में अपना पहला एक्सपेडिशन शुरू किया और इस तरह इंडिया में आने वाला वो पहला कॉन्करर बना। उसने गांधार और काम्बोज के साथ साथ इंडस रिवर के वेस्ट में जितने भी रीजन्स हैं और ट्राइब्स हैं उनको कॉन्कर किया, और इसका फ़ायदा आर्किमिडीड एम्पायर को ये हुआ कि इससे आर्किमिडीड एम्पायर को ट्रिब्यूट मिलने लगा था। इंडस रिवर को ऋग्वेद में सिंधु कहा जाता है और पर्शिया में क्योंकि सा को हा बोला जाता है, इसीलिए इन एरिया में रहने वाले लोगों को पर्शियन लोगों ने हिंदू कहा। साइरस वन के बाद उनके ग्रैंडसन डेरायस वन आर्किमिडीड एम्पायर के रूलर बने। इन्होंने 522 बीसी से 486 बीसी तक रूल किया और अपने रूल के दौरान 518 बीसी में इन्होंने अपने एम्पायर को ईस्टवर्ड एक्सटेंड किया और इस तरह पंजाब और सिंध को भी इन्होंने कैप्चर कर लिया। अपने Persian Empire के एडमिनिस्ट्रेशन को और ज़्यादा एफिशिएंट बनाने के लिए इन्होंने Persian Empire को टोटल 28 सत्रपी में डिवाइड किया। इंडिया का नॉर्थ वेस्टर्न रीजन इनका ट्वेंटियथ सत्रपी बना। इन सभी सत्रपी में इनके कुछ गवर्नर्स होते थे जो कि इस एरिया से टैक्स कलेक्ट करते थे और इस तरह Persian Empire का रेवेन्यू जनरेट होता था। बट जिस चीज़ ने डरायस को चौंका दिया वो ये था कि पूरे आर्किमिडीड एम्पायर का जितना रेवेन्यू आ रहा था उसका वन थर्ड रेवेन्यू सिर्फ एक सत्रपी से आ रहा था, और वो सत्रपी थी ट्वेंटियथ सत्रपी, यानी इंडिया का नॉर्थ वेस्टर्न रीजन। और इसका रीज़न ये था कि ये रीजन आर्किमिडीड एम्पायर का सबसे ज़्यादा फर्टाइल और पॉपुलस प्रोविंस थी। डरायस अब ये जानने के लिए उत्सुक था कि क्या इंडस रिवर के ईस्ट में इस तरह के और भी रीजन्स हैं। इस खोज के लिए उसने स्काइलास की लीडरशिप में इंडस रीजन को एक्सप्लोर करने के लिए एक नेवल एक्सपीडिशन लॉन्च किया। इसके बाद आर्किमिडीड एम्पायर के नए रूलर बने जर्क्सिस, जिन्होंने 465 बीसी से 456 बीसी तक रूल किया। अब इंडस रिवर के आगे अपने एम्पायर को एक्सटेंड करने की जिम्मेदारी जर्क्सिस की थी। जर्क्सिस ने अपनी पोजीशन को स्ट्रेंथन करने के लिए इंडिया की नॉर्थ वेस्टर्न प्रोविंसेस को यूटिलाइज किया। इन्होंने इंडियन इन्फेंट्री और कैवलरी यानी इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन से पैदल सेना और घुड़सवारों को ग्रीस के अगेंस्ट फाइट करने के लिए डिप्लॉय किया। बट ग्रीस के अगेंस्ट जर्क्सिस की हार हुई और इस फेलियर की वजह से अब आर्किमिडीड एम्पायर का इंडस रिवर के आगे एक्सटेंड करने का जो प्लान था वो बस प्लान ही रह गया। बट इंडिया का जो एरिया आर्किमिडीड एम्पायर के कंट्रोल में था वो आगे भी आर्किमिडीड एम्पायर के ही कंट्रोल में रहा, जब तक कि उसे अलेक्जेंडर द्वारा इन्वेड नहीं कर लिया गया, यानी 326 बीसी तक। तो हम कह सकते हैं कि इंडिया का जो नॉर्थ वेस्टर्न रीजन है वो लगभग 200 सालों तक पर्शियन कंट्रोल में रहा। इस दौरान इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन से पर्शिया रेवेन्यू जनरेट करता था। यहाँ से सोल्जर्स रिक्रूट होते थे जो कि अलग-अलग देशों में पर्शिया की साइड से लड़ते थे और इन दोनों रीजन्स के बीच में ट्रेड भी हुआ करता था। ये इस बात से पता चलता है कि काफ़ी सारे पर्शियन कॉइन्स इंडिया के नॉर्थ वेस्टर्न रीजन से मिले हैं। तो चलिए देखते हैं कि इस Persian Invasion का इंडिया पर क्या इम्पैक्ट हुआ। इसका पहला इम्पैक्ट ये था कि ईरानियन फॉर्म ऑफ राइटिंग, जिसे खरोष्टी स्क्रिप्ट कहा जाता है, वो नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में पॉपुलर होने लगी थी। ये स्क्रिप्ट अरेबियन स्क्रिप्ट की ही तरह राइट टू लेफ्ट में लिखी जाती है और नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में अशोकन इंस्क्रिप्शंस भी इसी स्क्रिप्ट में लिखवाए गए थे। इसके अलावा इंडिया की कई दूसरी चीज़ों पर भी पर्शियन इन्फ्लुएंस देखने को मिला है। For example Mauryan art, particularly Ashoka द्वारा बनाए गए मोनोलिथिक पिलर्स और स्कल्पचर्स में। इसके अलावा ये भी माना जाता है कि अशोका ने जो रॉक इंस्क्रिप्शंस करवाए उन्हें ये आइडिया पर्शिया के राजा डरायस के रॉक इंस्क्रिप्शन से मिला था। तो ये थी डिटेल्स Persian Invasion की। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग ग्रीक इन्वेजन के बारे में बात करेंगे। इंडिया की हिस्ट्री और इंडियन पॉलिटी को डिटेल में कवर करने के लिए Bookstawa की प्लेलिस्ट को फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching this video.